नमस्कार, मेरा नाम युवराज है और आप News4Nation देख रहे हैं। बिहार समेत पूरे भारत में इस बार Monsoon ने समय से पूर्व दस्तक दे दी थी। जैसे जैसे समय बीतने के दौरान यह साफ हो गया था कि Monsoon इस बार समय से पहले पहुंचा है, तो इस बार पूरे भारत में अच्छी बारिश की संभावना थी। मगर जिस तरह से जून के महीने में बिहार में 130% से अधिक वर्षा दर्ज की गई, तो वही जुलाई आते आते बिहार से Monsoon एक प्रकार से रूठ सा गया है। आपको बता दें कि जिस प्रकार जून में लगातार बारिश हो रही थी, जुलाई में उतनी ही गर्मी पड़ रही है। जहां बिहार की तमाम जनता को बारिश का इंतजार है, तो वहीं पूरी जनता उमस भरी गर्मी से परेशान भी है। आपको इस खबर के बारे में विस्तार से बताते हैं और बताते हैं कि अब लगभग कब तक Monsoon एक बार फिर से बिहार में सक्रिय हो सकता है। आखिर कब तक आईएमडी के तमाम वैज्ञानिक या पूर्वानुमान लगा रहे हैं कि बिहार में कोई नया साइक्लोनिक सिस्टम बने, जो कि बिहार से रूठ गया है। बिहार से अब भी Monsoon रूठा हुआ है। व्यापक स्तर पर बारिश की संभावनाएं नहीं है। पटना सहित मध्य बिहार में तेज हवा के साथ सोमवार को मेघ गर्जन के आसार हैं। इस दौरान बारिश की भी पूरी संभावना है। वहीं 27-28 जुलाई से बिहार में अच्छी बारिश के आसार बन रहे हैं। आईएमडी की आधिकारिक जानकारी के मुताबिक पटना, नालंदा, जहानाबाद और शेखपुरा के इलाके में तेज हवा के साथ में ठनका गिरने की भी आशंका मजबूत हो गई है। दरअसल बढ़े हुए तापमान और वातावरण में मौजूद नमी के संयोग से सोमवार को बादल बन सकते हैं। लिहाजा इस परिस्थिति में कुछ जगहों पर हल्की बारिश और एक दो स्थानों पर भारी बारिश होने की भी संभावना है। फिलहाल अच्छी बारिश के लिए अगले 50 घंटे का इंतजार बिहार को करना पड़ सकता है। इधर बिहार में तापमान सामान्य से अधिक 35 डिग्री सेल्सियस के आसपास चल रहा है। भागलपुर में तापमान करीब 38 डिग्री के आसपास है। सामान्य तौर पर देखा जाए तो पूरे बिहार के लिए अभी किसी तरह की चेतावनी जारी नहीं की गई है। जानकारी के मुताबिक बिहार में रविवार को औसतन मात्र 2 मिलीमीटर से भी कम बारिश दर्ज की गई है। तो बिहार को अभी अच्छी बारिश और फिर Monsoon के लिए करीबन 50 घंटे का इंतजार करना पड़ सकता है, क्योंकि बिहार में अभी फिलहाल कोई भी साइक्लोनिक सिस्टम नहीं है। इसको देखते हुए अभी भी बिहार की जनता को तेज और उमस भरी गर्मी का सामना करना पड़ सकता है। मगर हाँ, आईएमडी के वैज्ञानिकों के अनुसार यह बताया गया है कि बिहार के मध्य क्षेत्र में थोड़ी बारिश हो सकती है, मेघ गर्जन के साथ ठनका गिरने की भी आशंका है। इसको देखते हुए आईएमडी के अधिकारियों और फिर वैज्ञानिकों ने यह साफ कहा है कि मध्य बिहार के लोगों को अभी बचने की ज़रूरत है। वह घरों से तभी निकले जब मौसम साफ रहे, क्योंकि जिस प्रकार से ठनका गिरता है बिहार में, जिस प्रकार से लोगों की मौतें होती है, उनको देखते हुए भी अलर्ट जारी किया जाता है। मगर फिलहाल बिहार में कोई भी साइक्लोनिक सिस्टम नहीं है और फिर अभी किसी भी ज़िले में कोई भी अलर्ट जारी नहीं किया गया है। तमाम खबरों में बने रहने के लिए आप देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।